हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है तौफीक और आप देख रहे हैं मेरा चैनल Lakshya Studios. तो आज हम Photoshop में देखेंगे कि कैसे हम images के अंदर लाइट्स एंड शाइन ऐड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं इस कार की हेडलाइट्स में थोड़ी सी लाइट ऐड करने की कोशिश करता हूँ। तो ये जो सारी images मैं यूज़ करने वाला हूँ इस वीडियो में, इसकी लिंक्स मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, तो आप यूज़ कर सकते हो। सबसे पहले हमें यहाँ पे लेयर्स पैनल में जाके एक न्यू लेयर क्रिएट करना पड़ेगा। और अगर आपको यहाँ पे लेयर्स पैनल दिखाई नहीं दे रहा है तो विंडो में जाके आप यहाँ से लेयर्स पैनल ऑन कर सकते हो। न्यू लेयर मैंने यहाँ पे क्रिएट किया। उसके बाद सबसे पहले तो हमें इसका जो ब्लेंडिंग मोड है वो चेंज करना है, कलर डॉज हमें करना है। उसके बाद यहाँ पे ब्लेंडिंग ऑप्शंस के अंदर हमें जाना है। तो यहाँ पे डबल क्लिक करके मैं जा सकता हूँ, डबल क्लिक करके, या सिंपली आप राइट क्लिक करके ब्लेंडिंग ऑप्शंस के अंदर जा सकते हो। जो आपको ईजी लगे वो आप चूज़ कर सकते हो। और ये जो ऑप्शन है ट्रांसपेरेंसी शेप्स लेयर, ये आपको बंद करना है। ओके, अगर आप बंद नहीं करोगे तो ये ठीक से वर्क नहीं करेगा, तो ध्यान से आप उसको बंद कीजिएगा, ऑफ कीजिएगा ऑप्शन को। उसके बाद सीधे हमें जाना है ब्रश टूल और फोरग्राउंड कलर हमें वाइट लेना है। अगर आपको सपोज़ यहाँ पे कोई और कलर है डिफ़ॉल्ट और आपको डिफ़ॉल्ट कलर्स अगर चाहिए तो डी प्रेस कीजिएगा सिंपली, तो डिफ़ॉल्ट कलर आ जाएंगे। और अगर आपने एक्स प्रेस किया तो कलर स्वैप हो जाएंगे। तो वाइट कलर मुझे चाहिए तो वाइट कलर, और इसका फ्लो यहाँ पे मैं दस के अंदर रखना चाहता हूँ, तो फाइव मैंने ऑलरेडी यहाँ पे रखा है। और यहाँ पे सिंपली हम जो लाइट्स हैं वहाँ पे मैं क्लिक करते जाऊँगा, ये देखिए क्लिक करते जा रहा हूँ तो ये कुछ इस तरह से, ये देखिए ये लाइट्स यहाँ पे जैसे कि इसकी इंटेंसिटी बढ़ती जा रही है, लाइट्स ऑन हो गए, वो वाला इफेक्ट हमें यहाँ पे मिलेगा कुछ इस तरह से। बहुत ही रियलिस्टिक इफेक्ट ये लगेगा। अगर आपको लग रहा है कि आपने कुछ ज़्यादा यहाँ पे यूज़ किया तो इसकी ओपेसिटी आप कम कर सकते हो एक तो, या इरेजर टूल का यूज़ करके इसको इरेज भी कर सकते हो। तो ये देखिए ये बिफोर और ये आफ्टर, तो ये काफ़ी रियलिस्टिक और काफ़ी अच्छा लग रहा है। लेकिन यहाँ पे अगर सपोज़ इस टाइप की अगर कार है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, तो यहाँ पे इसको मैं डिलीट कर देता हूँ। देखिए ऑलरेडी यहाँ पे थोड़ी सी शाइन है और नीचे यहाँ पे शाइन नहीं है, तो यहाँ पे थोड़ा सा आपको केयरफुली काम करना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप डायरेक्टली, ये देखिए वापस मैं यहाँ पे लेयर क्रिएट कर देता हूँ, इसका mode blending mode colour dodge double click करके और इसको ट्रांसपेरेंसी शेप्स लेयर इसको ऑफ कर देता हूँ। इसको अगर मैं यहाँ पे ज़्यादा ये करूँगा तो ये ज़्यादा ब्राइट हो जाएगा, तो ये थोड़ा सा केयरफुली हमें करना पड़ेगा अंडू करके। यहाँ पे ज़्यादा हमें इसको अप्लाई करना पड़ेगा। देखिए मैं क्लिक करता हूँ यहाँ पे, ये यहाँ पे क्लिक करता जा रहा हूँ, यहाँ पे मैं क्लिक करता जा रहा हूँ। सिंपली क्लिक कीजिएगा, वो ऑटोमेटिकली इंटेंसिटी उसकी बढ़ती जाएगी। ये देखिए कुछ इस तरह से। और क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी ये शाइन था तो थोड़ा सा अलग लग रहा है, लेकिन फिर भी केयरफुली अगर आप करेंगे तो ये दिखेगा रियलिस्टिक। ये देखिए ये बिफोर एंड आफ्टर। और अगर आपको लग रहा है कि थोड़ा सा आपने ज़्यादा कर लिया तो इरेजर का यूज़ करके इसकी ओपेसिटी कम करके आप यहाँ पे ये हल्का सा कम कर सकते हो। तो ये देखिए काफ़ी अच्छा यहाँ पे लग रहा है। तो ये तो बात हो गई लाइट्स की। अगर हम ज्वेलरी की बात करें तो ज्वेलरी के ऊपर हम आते हैं तो यहाँ पे देखिए दो तरह की, यहाँ पे गोल्ड ज्वेलरी है और यहाँ पे एक पेंडेंट है स्टोन ज्वेलरी। तो इसके ऊपर हम इसको अप्लाई करके देखते हैं। तो सिमिलर स्टेप्स हमें फॉलो करने पड़ेंगे। एक ब्लैंक लेयर, इसका ब्लेंडिंग मोड कलर डॉज, और उसके बाद डबल क्लिक करके ब्लेंडिंग ऑप्शन के अंदर जाके हमें ये ट्रांसपेरेंसी शेप्स लेयर ये ऑप्शन बंद करना पड़ेगा। उसके बाद वापस ब्रश टूल, सॉफ्ट ब्रश मैंने लिया है, याद रखिएगा सॉफ्ट ब्रश तो अच्छी तरीके से वर्क करेगा। और वाइट कलर फोरग्राउंड में सेलेक्ट, और इसको ये देखिए हल्का सा मैं, ये देखिए ऑलरेडी काफ़ी अच्छा लग रहा है, ये शाइन हो रहा है। और एक ख़ास बात ये है क्योंकि हमने यहाँ पे न्यू लेयर लिया है और उसके ऊपर हमने इफेक्ट दिया है तो इसको हम चेंज भी कर सकते हैं। ये देखिए चेंज भी कर सकते हैं इसको। इसको हल्का सा मैं नीचे लेके जाता हूँ, देखिए ये चेंज होगा, देखिए बिफोर एंड आफ्टर, तो कुछ इस तरह से ये देखिए। और अगर आपको चेंज करना है तो चेंज कर सकते हो इसकी पोजीशन। काफ़ी रियलिस्टिक इफेक्ट यहाँ पे हमें मिल गया। ज़्यादा भी ऐड नहीं करना है, और अगर आपको ज़्यादा लग रहा है तो इरेजर से आप इरेज भी कर सकते हो। और ये गोल्ड, गोल्ड टाइप ज्वेलरी में अगर आपको ऐड करना है तो यहाँ पे थोड़ा सा केयरफुली हमें करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी जहाँ पे शाइन है वहीं पे अगर हम ऐड करेंगे तो ज़्यादा रियलिस्टिक लगेगा। तो अगर आप देखें तो यहाँ पे शाइन है ऑलरेडी, क्योंकि लाइट इस डायरेक्शन से आ रही है, तो यहाँ पे ये शाइन और यहाँ पे भी शाइन दिख रहा है, यहाँ पे शाइन दिख रहा है, यहाँ से मेरे ख्याल से लेफ्ट से राइट यहाँ से लाइट आ रही है। तो उसी में अगर हम करेंगे शाइन बढ़ाएंगे तो अच्छा रियलिस्टिक दिखेगा। अगर मैं यहाँ पे और जगह पे अगर कर, करने की कोशिश करूँगा तो ये फेक लगेगा। तो वापस मैं यहाँ पे न्यू लेयर ऐड करके इसको कलर डॉज कर देता हूँ, कलर डॉज, और डबल क्लिक करके जो ऑप्शन है ट्रांसपेरेंसी शेप्स लेयर, इसको बंद कर देता हूँ। वापस ब्रश टूल, और देखिए यहाँ पे ऑलरेडी जो शाइन है उसको हल्का सा हमें बढ़ाना है, सिर्फ थोड़ा सा इफेक्ट देना है ताकि थोड़ा और अट्रैक्टिव लगे। ये देखिए यहाँ पे, यहाँ पे भी थोड़ा सा, और ये ब्लर एरिया में भी थोड़ा सा शाइन है तो उसमें भी थोड़ा सा हम ट्राई करते हैं। तो देखिए ऑलरेडी मेरे ख्याल से काफ़ी अच्छा लग रहा है। ये देखिए बिफोर एंड आफ्टर, बहुत ज़्यादा भी नहीं करना है हमें क्योंकि हमें ओनली शाइन दिखाना है। ये देखिए तो कुछ इस तरह से आप इसका यूज़ करके देख सकते हो। तो इसमें और एक एग्जांपल हम देख लेते हैं, जैसे कि स्ट्रीट लाइट्स वगैरह होती हैं। फॉर एग्जांपल ये जो विंटेज स्ट्रीट लाइट है, स्ट्रीट लैम्प, तो इसमें भी हम ऐड करके देख सकते हैं। तो इसमें वापस colour dodge and double click, और आप अपने जो घर में बल्ब रहता है उसमें भी ऐड करके देख सकते हो। और यहाँ पे वाइट कलर, और ये सिंपली यहाँ पे हमें ड्रॉ करना है। देखिए लाइट है, अगर आप इस पैनल पे भी अगर गलती से ड्रॉ कर देते हो तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि हम इसको बाद में इरेज कर सकते हैं इरेजर टूल का यूज़ करके। ये देखिए काफ़ी अच्छा लग रहा है यहाँ पे, ये देखिए काफ़ी अच्छा और काफ़ी रियलिस्टिक यहाँ पे लग रहा है। और इसको अगर आपको, क्योंकि इस पे तो आना नहीं चाहिए, इसको इरेज करना है तो इरेजर टूल लीजिएगा, ओपेसिटी हल्की सी मैं बढ़ा देता हूँ और इसको ब्रश को छोटा करके क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद शिफ्ट की प्रेस करके इसको आप डायरेक्टली स्ट्रेट लाइन में, ये देखिए हल्का सा छोटा क्लिक, उसके बाद shift press and hold shift की और यहाँ पे क्लिक, तो वापस एक बार करता हूँ तो देखिए ये यहाँ पे चला गया। तो ये काफ़ी रियलिस्टिक इफेक्ट हमें मिल गया। और अगर थोड़ा और हमें इफेक्ट यहाँ पे चाहिए तो इसको और एक लेयर में क्रिएट कर देता हूँ और ब्रश टूल से अभी यहाँ पे मैंने कुछ चेंज वगैरह नहीं किया है, ऐसे ही ऐड कर देता हूँ। एक्स्ट्रा ब्लेंडिंग ऑप्शन मैंने ऐड नहीं किया है, एक्स्ट्रा मैं ऐड कर देता हूँ थोड़ी सी लाइट। तो देखिए ये, ये बिफोर एंड आफ्टर, ये कुछ इस तरह से हमें ये मिलेगा। चाहिए तो हम इसको थोड़ा सा डार्क कर सकते हैं और एक लेयर लेके इसको डार्क करके वो भी हम करके देख सकते हैं। तो यहाँ पे ये देखिए मैं यहाँ पे लेयर ऐड कर देता हूँ और यहाँ पे ब्लैक कलर इसको फील कर देता हूँ, ऑल्ट बैक स्पेस, और यहाँ पे इसको लेयर यहाँ पे ले लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे ये देखिए जब भी हम लेयर मास्क यूज़ करते हैं तो ब्लैक कलर से हाइड होगा और वाइट कलर से वो रिवील होगा। तो हम यहाँ पे वाइट कलर लेके ब्रश टूल से ब्लैक कलर से। ये देखिए कुछ इस तरह से हम इसको रिवील कर सकते हैं। फ्लो इसका मैं बढ़ा देता हूँ। ये तो मैंने सिर्फ एक टेक्निक का यूज़ करके ये किया, आप अलग-अलग टेक्निक का यूज़ करके भी कर सकते हो विदाउट लेयर मास्क यूज़ किए। तो ये कुछ इस तरह से, ये देखिए बिफोर आफ्टर, और ये ओरिजिनल इमेज देखिए ऑल्ट प्रेस करके मैं आपको दिखाता हूँ, माफ़ कीजिएगा, यहाँ पे ऑल्ट प्रेस करके ये देखिए ओरिजिनल, और ये हमने ये ऐसे कर दिया। तो ज़रूर आप इसका यूज़ करके देखिएगा कि कैसे हम ज्वेलरी को भी शाइन ऐड कर सकते हैं और लाइट्स ऐड कर सकते हैं कार्स में, या जो अपने स्ट्रीट लैम्प्स होते हैं उसमें आप लाइट ऐड कर सकते हो। तो इस टेक्निक का यूज़ करके देखिएगा, बहुत ही सिंपल टेक्निक है, बहुत ही मज़ेदार है, तो ज़रूर यूज़ करके देखिएगा और मुझे बताइएगा कि कैसे आपको, अ, इसका इफ़ेक्ट लगा कमेंट सेक्शन में। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and see you and I see you.